नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Golden Himanshu में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे नीलावंती ग्रंथ, जो कि भारत में बैन है। जी हाँ दोस्तों, ये भारत सरकार ने बैन कर रखा है। आइए हम जानते हैं कि इसको क्यों बैन कर रखा है। नीलावंती ग्रंथ एक प्राचीन भारतीय ग्रंथ है, जो कि संस्कृत में लिखा गया है। इसे एक पवित्र और रहस्यमयी पाठ माना जाता है, जो कि तांत्रिक विद्या से संबंधित है। नीलावंती ग्रंथ का रहस्य उतना ही गहरा है जितना कि इसका विषय। यह तांत्रिक ज्ञान है, अनुष्ठानों और मंत्रों का भंडार है, जो ब्रह्मांड की गुप्त शक्तियों तक पहुंच प्रदान करने के लिए कहा जाता है। ग्रंथ में तंत्र के दस महाविद्याओं का वर्णन किया गया है, जो कि दस शक्तिशाली देवियां हैं। नीलावंती ग्रंथ को पढ़ना या उसका अध्ययन करना एक विवादास्पद विषय है। कुछ लोग मानते हैं कि यह एक खतरनाक ग्रंथ है जिसे केवल योग गुरु की देखरेख में ही पढ़ा जाना चाहिए। दूसरों का मानना है कि यह ज्ञान का मूल्यवान स्रोत है, जिसे सभी को सुलभ होना चाहिए। ऐसे कई कारण हैं कि क्यों कुछ लोग नीलावंती ग्रंथ को पढ़ने से हतोत्साहित करते हैं। ग्रंथ एक जटिल भाषा में लिखा गया है और इसके समझने के लिए गहन अध्ययन की आवश्यकता होती है। ग्रंथ में शक्तिशाली मंत्र और अनुष्ठान शामिल है, जिनका उपयोग हानिकारक उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है। इस ग्रंथ में कुछ सामग्रियों को कुछ व्यक्तियों के लिए आध्यात्मिक रूप से खतरनाक माना जाता है, जो उनके मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। नीलावंती ग्रंथ एक शक्तिशाली और रहस्यमय पाठ है, जो तांत्रिक ज्ञान का खजाना रखता है। जबकि कुछ लोग इसे पढ़ने से हतोत्साहित कर सकते हैं, अन्य मानते हैं कि यह जोखिम लेने वालों के लिए एक मूल्यवान जानकारी का स्रोत है। ग्रंथ को पढ़ने या ना पढ़ने का निर्णय व्यक्तिगत परिस्थितियां और आध्यात्मिक आध्यात्मिक परिपक्वता पर निर्भर करता है। नीलावंती ग्रंथ को भारत सरकार ने बैन कर दिया है, क्योंकि इस ग्रंथ को एक श्रापित यक्षिणी द्वारा लिखा गया है। ऐसा माना जाता है कि जिसने भी लालचवश इस किताब को पढ़ने की कोशिश की, उसकी मृत्यु हो गई या फिर वह पागल हो गया। जब बहुत सारे मामले सामने आने लगे तो भारत सरकार ने इस ग्रंथ को पढ़ने से पूरी तरह बैन लगा दिया। जी हाँ दोस्तों, नीलावंती ग्रंथ इस समय भारत में बैन है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, हमें कमेंट करके बताएं। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।